हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं गूगल मैप्स कैसे इस्तेमाल करें, कहीं पर आने जाने के लिए गूगल मैप्स कैसे यूज़ करें। आइए जानते हैं। सबसे पहले आप अपने फ़ोन में ये वाला आइकन यानी मैप्स वाला आइकन ढूंढ के ओपन कर लीजिए। ये हर एंड्रॉयड फ़ोन में होता है, तो आप इसे ओपन कर सकते हो। ओपन करने के बाद आपसे अलाउ करने को कह सकता है, जैसे कि लोकेशन। मैं आपको समझाता हूँ। मैं यहाँ पे बंद कर देता हूँ लोकेशन ताकि आपको समझा सकूँ। बैक करता हूँ मैं मैं इसे दोबारा ओपन करता हूँ तो यहाँ पे आपसे अलाउ करने को कहेगा। जैसे कि मैं इस पर टच करता हूँ इस वाले ऑप्शन पे, तो यहाँ पे आप देखते हैं ऐसा ऑप्शन आपके पास आ सकता है। आपको वाइल यूजिंग दी ऐप पे टच करना है। इस पे आने के बाद आपको फिर से इस पर टच करना है, ओके करना है। पहले लोकेशन हमारी अलाउ हो चुकी है, ये ज़रूरी है, इसके बिना आप गूगल मैप्स इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। यहाँ पे आपकी लोकेशन आ रही है, मैं अभी जहाँ पर हूँ यहाँ पे दिखा रहा है। मान लीजिए मैं रहता हूँ यहाँ पे जनता फ्लैट में, मुझे जाना है यहाँ पे सीलमपुर, तो इसके लिए मैं कैसे करूँगा? तो इसके लिए यहाँ पे आपको मिलेगा ऊपर सर्च हेयर, सर्च हेयर पे जाइए। यहाँ पे आप वो जगह लिखिए जहाँ पे आपको जाना है। मैं लिखता हूँ सीलमपुर, आ चुका है सीलमपुर। सीलमपुर में भी कई जगह होती है, Seelampur Shahdara, Seelampur market, Seelampur metro station जाना है, सीलमपुर रेड लाइट जाना है, मेट्रो पार्किंग में जाना है, गुरुद्वारे में जाना है, यहाँ पे सवारा है। मुझे यहाँ पे सीलमपुर शाहदरा में जाना है। मैं सीलमपुर शाहदरा सिलेक्ट करता हूँ। इसके बाद यहाँ पे जगह दिखा देगा, यहाँ पे आपको मिलेगा डायरेक्शन, फोटोज़ दिखा रहा है कुछ नीचे। डायरेक्शन पे आपको टच करना है। टच करने के बाद यहाँ पे ऊपर आपको कुछ मोड मिल जाएंगे, आप किस तरीके से जाना चाहते हो। बाइक भी है यहाँ पे, बाइक भी आएगी, कार भी आएगी, बस भी आएगी और पैदल भी आप जा सकते हो। वैसे अभी बाइक आ नहीं रही है। अगर मैं अपनी लोकेशन चेंज करता हूँ, मैं यहाँ पे करता हूँ सुंदर नगरी, मैं यहाँ पे सुंदर नगरी सर्च करता हूँ अगर, तो यहाँ पे शायद मुझे बाइक ऑप्शन देखने को मिले, तो यहाँ पे भी बाइक नहीं आ रही है, पर मैं समझाता हूँ आगे। अगर आपको बाइक मिलता है तो आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे आ चुका है। यहाँ से आप सैटेलाइट मोड यूज़ कर सकते हो। इस पर टच करोगे तो आपको डिफ़ॉल्ट करना है, क्योंकि ये चीज़, क्योंकि ये वाला सबसे बेस्ट है। इसके बाद कितना दूर है दिखा रहा है, तीन किलोमीटर का एरिया है। कितने मिनट आपको लग सकते हैं कार से, तो यहाँ पे मुझे ग्यारह मिनट लगेंगे कार से। अगर मैं ट्रेन से या किसी तरीके से जाऊँगा, बस वगैरह से, तो मुझे यहाँ पे बाईस मिनट लग सकते हैं और पैदल मुझे लगेंगे तेईस मिनट। तो यहाँ पे अगर मैं बस से जाऊँगा ज़्यादा देर लगेगी, पर मैं पैदल जाना प्रेफर करूँगा अगर, वरना मैं कार से भी जा सकता हूँ। और बाइक से तो सिर्फ पाँच मिनट ही लगते हैं। स्टार्ट ऑप्शन पर टच करते हैं। इस पर टच करने के बाद मिलेगा आपको welcome to Google Maps navigation. Got it पे टच करिए, इसे डिसमिस कर दीजिए। फिलहाल ये स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे आपको मिलेगा, अब आप अपने घर से निकलिए। जैसे आप घर से निकलोगे तो आपके साथ
Head southwest toward GTB Enclave Road.
जैसे आप घर से निकलोगे तो आपके साथ साथ ये चलता चला जाएगा। यहाँ पे अगर कभी-कभी आपको दिक्कत आती है तो रीसेंटर कर दीजिएगा और यहाँ पे ये आपका जो डॉट है आपके साथ साथ चलता चला जाएगा। जैसे ही आप पहुँच जाओगे यहाँ पे ये लोकेशन है लास्ट वाली, ये आपका बंद हो जाएगा और यहाँ पे आप इसकी वॉइस सुन सकते हो, यहाँ से इसे बंद कर सकते हो। यहाँ से आप इसका देखने का तरीका चेंज कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे ऐसे आ रहा है। शायद आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।